उत्तर प्रदेश के बुलन शहर में बस्पा के पूर विधायक हाजी अलीम के बेटे अनस अलीम को CBC ID ने गिरफतार कर लिया है। की गिरफतारी की गई है। परिजुनों ने बताए कि 9 अक्टूबर की रात को हाजी अलीम को पोता हुआ था। परिवार में खुशी का महौल था। अचानक 10 अक्टूबर की सुबह हाजी अलीम का बेटरूम में गोली लगा शोव मिलता है। उदर मामले में आगरा फोरेंसिक विशिशग्यों की टीम ने भी खटना अस्थल पर सबूत एखटा किये थे। अक्टूबर की सुबह को हाजी अलीम का गोली लगा शोव उनके ही बेडरूम में पुलिस ने बरामत किया था। साथ ही दावा किया था कि घटना स्थल से पिस्टल और दो खोका कार्तूस बरामत हुए थे। हाजी अलीम के सिर पर गोली लगने के बाद मामला हत्या और आत्महत्या की गुथी में उलज गया था। हाजी अलीम के बेटे अनस ने कहा था कि पिता जंदा दिल इनसान थे ऐसा काम कर ही नहीं सकते। वही हाजी अलीम के शव का पोस्ट मौटम करने वाले डॉक्टर प्रदीप राणा ने बताया कि सिर पर एक बुलिट इंजरी शॉट था गोली सिर पर लगकर आरपार निकल गई शरीर में और कोई इंजरी नहीं पाई गई हाजे अलीम 2007 और 2012 में बस्पा की टिकट पर बुलंद शेहर सदर सीट से विधायक चुने गए थे 2017 की चुनाओं में उन्हें बीजीपी के विरेंदर सिरोही ने हरा दिया था जिस दिन से इंतिकाल हुआ है हमारे वालिद का उस दिन से लेकर आज तक हम certificate के मेहनत कर रहे हैं इस चीज के लिए मेहनत कर रहे हैं कि उनका ACT जो है सच खुल अजाए है हम लोग ने आज दिन एक कर कर CbCiD कर आई CBCRD की जाच कराई जब हम लोग यहां की पुलिस से और इन सब लोगों से नाउमीद हो गए तो हम लोगों ने CBCRD की जाच कराई और अनस अलीम के नाम से CBCRD की जाच हुई भी और पर्मनेंट जो है अनस उसकी पैरोकारी कर रहा है यहां से लेकर लकनों तक और मेरट तक और पर्मनेंट उन लोगों को सयोग कर रहा था जो टीम बुलेंशेहर आ रही जी और उन लोगों को जो है इस तरह सपोर्ट कर रहे थे कि हर चीज के बारे में उनको जानकारी दी जा रही थी बल्कि अपने घर पर उनको जो भी उन्होंने इंक्वारी की उनके कमरे में जाना और सारी चीज़ें वो सब ने उनको कराया और अनस उनके साथ हर जगा साहियोग करता रहा और और CBCID जो है वो इस चीज का आसवाशन हमें देती रही बार-बार कि आप लोग मेहनत कर रहे हो हम लोग जो है सच केस खोलेंगे तो अनस को फसाने का मामला यह है कि इसके अंदर जो मेरे वालिद का पतल हुआ उसके अंदर भी राजनीती है और जो अब यह फसाया गया यह हजी उनुस का काम है हाजी युनिस, जो है मेरा चाचा है और विदायक हाजी ये लिम साब का भाई है यह उसका काम है क्योंकि उसको यह बात नहीं जिलरी है کہ हमारी प्रॉपरडी पर उस्ने कभज़ा किया हुआ है और हम्हारी फैक्टरी पर उसने कभज़ा किया हुआ है और शहर के अंदर तो उसको यह बात नहीं घिलती जब यह उक्चुनाओ का मसला आया तो उसको हर जागा पर यह कहा गया कि तुम अपने परिवार से समझोता कर लो इस बात पर क्योंकि वो जो है सुलाह नहीं करना चाहता इसलिए उसने सीबी सी आडी से बात करकर उनको जो है पैसे दे कर और करेडिने से साजिट ड्राइवर्र जो है उसका क्या मेठर है क्या नहीं है वो सीबी सी आडी जनती लेकिन हमारे सामने उसका कोई मैटर नहीं आया, साजित का, और उसका अनस से कोई तालोग है, ऐसा है उसके पास से जो पिस्तल परामत हुई है, नहीं विधायक जी की नहीं थी, वो उसके अपनी पिस्तल थी, 32 बोर की, जो वहाँ पर, CBCID वालों ने हमें खुद बताया कि 32 बोर है, क्या दिमांड करना चाहते हैं, सरकार से डिमांड करना चाहते हैं, कि नार्को टेस्ट की हम लोग ने अपील की लिए हाई कोट में, कि हम सब के नार्को टेस्ट कराए जाए, जिसमें हाजी उनुद भी शामिल हो, और हम लोग भी शामिल हो, उसमें फोलीग्राफ टेस्ट ह और नार्को टेस्ट है मैं अपने नाम से अलाबाद में लगा कर आया हूँ मैं चाहता हूँ कि वो जो है दोनर टेस्ट कराए जाए और निस्पक जाच हो इसके